इतना बड़ा आयोजन है, इसके लिए कहिना काई इमेज में दिख नी है, एक सप्साइज के। देखिए, आप सब लोग यहाँ पर हैं और खिलाडी भी आ रहे हैं, उनका स्वागत भी हो रहा है और खिलाडी कितने इंजॉय भी कर रहे हैं, ये भी आप देगे। मुझे नहीं लगता है कि इससे पहले कभी जारकन के इतियास में इस तरीके का कारिकरम इतने उटसाह के साथ मना हो, और जबकि ये बारत वर्ष में पहला ये परियोग है, एसेन होगी चेंपियंशिक का, और जो भी इस छोटे राज में परियास है, वो हम सभी लोग मिलके पुरा जोस्खरोस के साथ लगे हुए हैं, और आशा उम्मिद करते हैं कि इस आयुजन से राज में और खेल को मजबूत होने का मौका मिलेगा, और अभी तो कल से परसों से सुरू होना भी है खेल का, और आप जानकर ये भी आपको अशर होगा कि इस खेल में जिसको देखने के लिए लोग हजारों के टिकर्स खरिचते हैं, ब्लैक में टिकर्स खरिचते हैं, बहुत तरीके से काला बजारी होता है, निसुल्क लोग आकर के इस खेल का आनंद उठा सकते हैं, और दुनिया के नामी गिनामी खिलाडी आज धार्खन के धर्ती पर हैं, और वैसे भी खिलाडियों को लेकर धार्खन परदेश तो अलग अपना पहचान बनाता ही है, लेकिन इसके अलावा इस तरीके से इस तरीके के प्रतिस परदा से और भी खिलाडियों का मनुबल मजबूत होता है, जिसके आप रियास सरकार निरत्तर कर रहे हैं.